नमस्कार बहुत सौगत है आपका काली मिर्च का महा प्रयोग आपके बंधी किसमत को खोल सकता है स्वास की समस्याओं को दूर करेगा यहां तक की रोजी रोजगार की मुश्किलें भी समाथ करता है तो चलिए आज जानते हैं काली मिर्च की काली मिर्च एक ऐसी बस्तू है जो धन भी देता है और दुस्मनों का नास भी करता है हर किसी के घर में होता है और जिस घर में काली मिर्च होता है वहां लक्षमी भर भर के रहती है काली मिर्च का प्रयोग बहुत तरीके से किया जाता है पुजापाट में तंतर क्रियाओं में आज हम आपके साथ बहुत सारी बाते करेंगे वीडियो के अंतक बने रही है जीवन में कभी कभी अपने ही सत्रू हो जाते हैं और पडोसी तो होते ही हैं अब ऐसा नहीं कि हर कोई सत्रू है अपने भी होते हैं अच्छे भी होते हैं पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं आपके करियर से आपके पुसाली से जनन रखने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए बस वह जलते ही रहते हैं कभी कभी तो इतने जदा वह परिसान करते हैं कि आप हार जाते हैं अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए आज हम काले मिर्च की बात करेंगे देखिए काले मिर्च अगर हम जोतिस की माने तो इससे बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं तोटके किये जाते हैं बहुत सिंपल सी चीज है आपके क तवरण का प्रवेश होता है भागी को बदल कर रख देता है ये काली मिर्च माणनेता है अगर आपके उपर सनी देप की साड़े साती धाहिया परिसान ज्यादा करें आपको तब सनी वार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़े से सिक्के अगर काले धागे के साहरे बांध कर किसी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर के सिड़ी पे रख दें तो सनिदेब के प्रकोप से मुक्ती मिलती है तो ये तो सिंपल सा प्रयोग है इसको आप कर सकते हैं रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन क बहुत सारी परिसानियों से बाहर निकल आएंगे कई बार क्या होता है आप दिन बदिन उलसते चले जाते हैं किसी ने किसी चीज में कभी बीमारियां परिसान कर रही कभी धनकी समस्या है कभी पारिवारिक टेंसन है बहुत तरह की जीवन में टेंसन होते हैं एक को आप ऐसे ऐसे tension होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते अब ऐसे में आप मान लेते हैं आपके बहुत स़ाई tension है आप परिसान हैं क्या करेंगे बहुत simple काम करना है सनिवार के साब काली मिर्च के पांच दाने ले ले अब उन को आप अपने सर से साथ वार वार ले अपने घर में ही यह काम कर ले अब इसको किसी चीज में रखकर कागस बेगर में आप किसी भी ऐसे अस्थान पर खड़े हो जाए अगर चौरहा है आपके आसपास तो वहां चले जाए या ऐसे अस्थान पर चले जाए जहां पर लोग ट को उपर आसमान की तरफ फेके और वापस आ जाए पीछे मुड़ कर मत देखिएगा आकस्मिक धनलाप के योग बनेंगे जीवन के बहुत सारे परिसानियों से आप बाहर निकल आएगे आज हम सत्रू मुक्ती के लिए एक छोटा सा प्रियोग आपको बताएंगे बहुत सत्रू है एक है हजार है सबका नाम लीजेगा तो आपको साथ काली मिर्च लेना है आप चाहिए तो 11 भी ले सकते हैं कोई दिकत नहीं है अब इसको आप किसी भारी बस्तू से दबा कर उसको हलका सा कूच दे पाउडर वाला जो मार्केट मिलता है उसको मत लीजेगा उसमे तो गाई के कच्चे दूद में मिलाकर किसी भी सनी बार या सोम बार के दिन जाकर सिबलिंग पर अरपित कर दे भगवान से प्राथना करें कि सत्रू से मुख्ती दिलाईए यकीन मानिए सत्रू सांत हो जाएंगे तीन सनी बार या तीन सोम बार लगातार कीजेगा बहुत स बाचित मत कीजिएगा परियोग करने के समय, आप मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं, घर में भी कर सकते हैं, लेकिन अगर मंदिर में करें तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि वहां पर की गई प्राथना कभी भी और स्विकार नहीं होती, वो स्विकार हो ही जाती है, अब कई ब बहुत जगा दूद भी नहीं देते, दूद वाला लिट से देते हैं, क्या करेंगे तब? तब अगर आपको लगे कि नकात्मक उरजाएं बढ़ गई है, जीवन में टेंसन बढ़ गई है, परेसानिया बढ़ गई है, तब एक सिंपल सा परियोग करें, बहुत सिंपल है, कहीं कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, आप दिसा बटक गए है, या पिर आप लगता है, लक्छहीन हो गया है, चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तब एक सिंपल सा काम कीजेगा, आपको चाहिए होगा थोड़ा एक कागज, और वो अगर भोजपत्र हो, तो और करनाया जाता है, जिसमें लाइन डे नहीं होती, खीची भी वही वाला लीजेगा, अब इस पर काजल से या काली के सहारे सत्रू का नाम लिखिए, अब लिखने के बाद थोड़ा सा सहद उसके उपर लगा दे, जहां पर सत्रू का नाम लिखा है, उसके उपर, इसके बाद काली मिर्च के साथ दाने रख दें, अब इस काज़ को जैसे मर्जी वैसे जला दें, चाहे तो काज़ को जला दें, या किसी आग में डाल दें, जलती भी आग में, ये परियोग आपके सत्रू को आपके जीवन से हमेसा के लिए दूर कर देगा, जब आपने सहद लगाया तो इसका मतलब है उसी समय सब खत्म, आपके बारे में कुछ गलस सोच भी नहीं पाएगा, एकदम से सांथ, बहुत सिंपल है, लेकिन प्रयोग अदभूत है, तो सत्रू से मुक्ति पाने के लिए ये प्रयोग अदभूत है, और इसका प्रभाव बहुत जादा होता है, अ अब यहाँ पर जब ज़्यादा परिसानी हो जाए तब एक सिंपल सा काम करें, आपको चाहिए होगा पांच काली मिर्च के दाने और गाय का घी, अब घी में थोरा सा घी पिगला लें, इसमें पांच काली मिर्च के दाने लेने, साबूत लेना है, किसी डब्बे में बरतन में लेकर जाएं, सिब जी के मंदिर, घर में भी कर सकते हैं, बाद में इसको उठा कर कई मिर्च में दबा दीजेगा, अब सिबलिंग पर इस घी में जो मिक्स किया है अपने काली मिर्च, उसको अरपित कर दे, भगवान से प्रार्थना करें, आपकी रक्षा हो, इसके बा महां पर सिबलिंग पर अरपित कर दिया, तो फिर आपको और कुछ सोचना ही नहीं है, सब कुछ सिब जी पर छोड़ दे, अब वही सब कुछ करेंगे, अगर घर में नकारत्मा कुर्जा बढ़ गई हो, घर में परेसानी जादा हो, जगड़े लड़ाई, बाद विबार, अंधन नहीं बचना, बार-बार चोट चपेट नगना, लगता है जैसे कुछ हो गया है, खुसियों को नजर लग गई है, तब एक सिंपल सा काम कीजेगा, एक खास बात, हम आगे बढ़ें उसके पहले, देखें कई बार क्या होता है, आपके बच्चे हैं, टीनेज के हैं, बाहर जाते हैं, इधर दो घूमते हैं, कभी उनको अंदर से अच्छा फेलिंग नहीं आता, कहते हैं मनुदास सा लग रहा है, तब दो दाने काले मिच उनको दे दें, बोलें कि दान से चवाएं और उसके वाद थूख दें, अगर किसी भी तरह का कोई नजर दोस होगा, क क्योंकि उनकी पूजा करने के बाद हनवान जी की पूजा जरूर करें, क्योंकि हनवान जी सनीदेव के सबसे प्रिय हैं, और अगर ब्यक्ति सनीवार के दिन हनवान जी की पूजा करें, तो सनीदेव की किरपा परस्ती है, तो आज हम बात कर रहे हैं काली मिर्श की, अगर एक सरसों के तेल का दीपक जलाईए और उसमें साथ आठ दाने काली मिर्च के डाल के रख दीजिए आधा गंटा कम से कम जलने दीजिएगा और जब दीपक सांथ हो जाए तब इसको उठा कर कहीं मिट्टी में दबा दीजिएगा या फिर पीपल के नीचे मिट्टी में रख दीजिएगा दबाकर अब एक और एक खास बात आप घर में दियाबाती तो करते ही होंगे आप साम के वक्त जब दियाबाती करते हैं तब एक छोटा सा काम क्या करें वैसे सनीवार की साम एक दीपक पीपल के नीचे जरूर जला है अगर आप पीपल के नीचे नहीं जला पाते हैं तो घर के मुखे दरवाजे के बाहर ही जला दीजिएगा ताकि पित्री देवों को इस से मुक्ती मिले और वो संतुष्ट हो जाए उनके निवित जलाया जाता है और दूसरी बात जब भी घर में दियाबाती करते हैं दो काली मिर्च के दाने डाल कर फिर पूरे घर में दिखाएए जब दियाबाती में बाती जले की तेल जलेगा उसके साथ काली मिर्च जलेगा ना तो नकारतमक उर जाये साम हो जाएगी वैसे तो काली मिर्च दीपक में डाल कर रोज आप साम के समय दिया वाती दिखाते समय डाल सकते हैं दो दाने जादा नहीं डालना एक दाने दो डाने डालिए इतम बाती के पास रखिएगा काली मिर्च को कि वह भी हलका हलका जले और पूरे घर में उसका दालेते हैं जानकारी अच्छी लेगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें हरहर महादेव